आइए आज हम लोग देखते हैं किस तरीके से हम बर्लिंगर जो हमारा रीडर है टेम्परेचर का, उससे इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं कि कब इसमें अलार्म आया है। फ्रिज टैग ट्वेल्व की हम लोग बात करेंगे और यहाँ पे जो आपको अलार्म का इंडिकेटर और अलार्म की साउंड भी सुनाई देती है। जब कभी एबनॉर्मल अलार्म होता है, मींस टेम्परेचर रिक्वायरमेंट से नीचे चला गया है या टेम्परेचर रिक्वायरमेंट से ऊपर चला गया, तो यहाँ पे इंडिकेटर भी आता है। यहाँ पे आपको एक अलार्म का कट सिंबल आएगा, टाइम आएगा और किस वक्त ये अलार्म जो है वो रिंग किया है वो इन्फॉर्मेशन आएगी। प्लस उसके साथ साथ टेम्परेचर भी डिस्प्ले करेगा कि किस टेम्परेचर पे ये अलार्म ब्लिंक किया है। और यहाँ पे आपको एक एरो, लो एरो है, ये भी ब्लिंक करता मिलेगा। इसके अलावा और भी अलार्म्स इसमें डेवलप हुए हैं, आए हैं, वो डेट्स यहाँ पे एक मंथ का पूरा इन्फॉर्मेशन ये कलेक्ट करके आपके लिए रखता है। तो अब इसको किस तरीके से हम लोग चेक करेंगे, किस तरीके से हम लोग इसको अंडरस्टैंड करेंगे और क्लीन करेंगे, क्लियर करेंगे। तो यहाँ पे आप देखेंगे फ्रिज टैग ट्वेल्व का लॉगर है ये। इसको प्रॉपरली चेक करने के लिए हमको इसकी इंफॉर्मेशन होना चाहिए। ये सेकंड बीप है इसकी, पॉइंट टू माइनस पॉइंट टू पे हर दस मिनट पे ये बीप आपको सुनाई देगी। यहाँ पे इंडिकेट करेगा टेम्परेचर फिफ्टी मिनट्स तक और उसके बाद बारह घंटे तक हर घंटे पे ये इन्फॉर्मेशन आपको आती रहेगी। तो अब इसको किस तरीके से हमको रीड करना है और रीसेट करना है, इसे हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं। एक्स को क्लियर करने के लिए रीड बटन को हम लोग फोर टाइम्स प्रेस करेंगे। डिफरेंट डिफरेंट इंफॉर्मेशंस टेम्परेचर्स वहाँ पे आएंगे और फोर टाइम प्रेस करने पर ये हमारा अलार्म का सिंबल ख़त्म हो जाने वाला है। ये यहाँ पे माइनस में पॉइंट टू शो कर रहा है। एक बार हमने प्रेस किया, सिक्स पॉइंट सेवन डिग्रीज दिखा रहा है और अप एरो जो है वो ब्लिंक कर रहा है। यहाँ पे आप देखेंगे करेक्शन का निशान आ गया क्योंकि पिछले टाइम में टेम्परेचर ठीक था ये। अभी फिर यहाँ पे एरो आ रहा है, कट बन के आ रहा है। यहाँ पे रीड बटन को आपने दोबारा से प्रेस किया, सेवनटीन मिनट्स पे, रात में बारह बज के सत्रह मिनट पे भी ये माइनस पॉइंट टू पे टेम्परेचर डेवलप हुआ था, माइनस पॉइंट टू तक हमारा यूनिट गया था। नेक्स्ट टाइम सेवन पॉइंट फाइव आ रहा है जो कि सही था।
तो इस तरह से हम लोग रीड बटन को बार बार प्रेस करके पूरी इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सकते हैं और जो सिंबल हमारा क्रॉस बन के अलार्म का आ रहा था उसको भी हम क्लियर कर सकते हैं। सेट बटन को दबाएंगे तो ये ओरिजिनल अपने टेम्परेचर को शो करने लगेगा, जो एक्चुअल उस वक्त का टेम्परेचर है। लेकिन ये सब कुछ करने के साथ साथ आपको अपना जो वहाँ पे वैक्सीन्स रखे हैं उनकी कंडीशन भी देखना होगी, प्रॉपर इन्फॉर्मेशन भी देना होगी, देखना देना होगी, क्योंकि रॉन्ग इन्फॉर्मेशन हम कलेक्ट नहीं कर सकते, रॉन्ग इन्फॉर्मेशन हम शेयर नहीं कर सकते। और ये डेटा लॉगर करेक्ट इन्फॉर्मेशन अपने पास थर्टी डेज़ की इन्फॉर्मेशन अपने पास रखने वाला है। Thank you very much.